खाले में खेसारी लाल यादों ने एक स्टेश शो के दोरान सानिया मिर्जा के शादी को लेकर अच्छी खासी टिपड़ी कर दी ऐसा लगता है कि अब एक बार फिर सानिया मिर्जा की वज़े से खेसारी लाल यादो जेल जाएंगे क्योंकि इस स्टेश शो में जो जो बाते खेसारी लाल यादो ने सानिया मिर्जा को ले कर कही है वो किसी को भी बुरी लग सकती है वैसे भी आज कल खेसारी का ये स्टेश शो खूब वाइरल भी हो रहा है जिसमें खेसारी ने खूब जमकर ठुमके लगाए है और इस स्टेश शो में खेसारी ने ये बताया कि उनकी लाइफ में सानिया मिर्जा का एहम रूल है और सानिया मिर्जा की वज़े से ही तो वो आज सुपर स्टार बने है दरहसल जब सानिया मिर्जा ने शादी की तब खिसारी लाल यादो एक छोटे मोटे स्टार हुआ करते थे स्टार भी आप नहीं कह सकते हैं आप ये कह सकते हैं कि वो अपनी एल्बम में काम किया करते थे स्टेज शोक किया करते थे लेकिन जैसे ही शानिया मिर्जा ने शादी की और उनकी शादी को लेकर खेसारी लाल यादों ने अपने एक एल्बम में ये गाना गाया सानिया मिर्जा काहे खुचलु दुरहा पाकिस्तानी एल्बम ने आते ही धूम मचा दिल और ये गाना सानिया मिर्जा को इतना नागवार गुजरा कि उन्होंने खेसारी लाल यादो पर मानहानी का दावा ठोग दिया मानहानी के केस में खेसारी लाल यादो को तीन दीन जेल की हवा खानी पड़ी और फिर जब खेसारी लाल यादो जेल से बाहर आए तो फिर वो वही खेसारी लाल यादो नहीं रह गए थे जो जेल जाने से पहले थे अब तो खेसारी लालियादो के गाने ने उन्हें सुपर डुपर हिट भोजपूरी सिंगर बना दिया था इसलिए सायद खेसारी लालियादो सानिया मिर्जा का ये एहसान चुकाना कभी नहीं बूलते और अपने हर एक स्टेश शो में सानिया मिर्जा की शादी को लेकर वो जरूर कोई न कोई बात कहते हैं भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना मोलिए